वैसे मेडिकल साइंस ऐसे दामू को कता ही नहीं मानती अब आप भी यकीन नहीं कर पाएंगे लेकिन जो दावे किये जा रहे हैं वो वाकई अचंबत करते हैं लोगों का कहना आई कि उनके लिए भी ये किसी अजूबे से कम नहीं है क्योंकि टीका लगने के बाद ही इस तरहें के साइड एफेक्ट दिखने शुरू हुआ हैं सिर्फ ये चुम्बकिया गुण ही उन्हें परिशान कर रहा है प्रेक्षिन लगने के पुछ दिन बाद से ही मेरे लोए के सिखने और पेंड्राइव चिपगना शुरू हो गया है सच की परताल जरूरी है, दावों की परताल जरूरी है, क्यूंकि मामला बेहद सम्वेदंशील है। जिन शहरों में लोगों ने शरीर में चुमवकी गुण के दावे किये हैं, उनमें से कुछ ने कोरोना टीके का पहला डोज लगवाया था, तो कोई दोनों डोज लगवा चुका है। आज तक ने इसकी परताल शुरू की, हमारे समवादाता उन परिवारों तक और उन लोगों तक पहुंचे, या कुछ के पास पहुंचने की कोशिश की, जो संसने खेज दावे कर रहे थे। उन ही में से एक है सीकर का सोनी परिवार, पूरे इलाके में ये परिवार सुरुखियों में है। हर कोई सोनी परिवार का सुख दुख जानने आ रहा है और उनके दावे को भी सुन और देख रहा है। राजकुमार सोनी ने 16 माई को वैक्सीन की पहली डोज लगवाई थी। टीका लगवाया, तब से अब तक उन्हें ना तो बुखार हुआ और ना ही कोई दूसरा साइड एफेक्ट समझ में आया। सोनी को इस लक्षन का तब पता चला जब उनके बेटे ने ऐसा कोई वाइरल वीडियो देखा। फिर उसने अपने माता पिता को बताया और खुद भी चमत मोबाईल जैसी छोटी छोटी चीज़ें चिपका कर देखा। राजकुमार सोनी के शरीर पर भी बरतन चिपक गये। मोबाईल भी चिपक गया। पहली बार तो राजकुमार सोनी और उनका पूरा परिवार सहम गया। फिर उनकी पतनी पुषपा सोनी ने भी वैसे ही चमज बरतन को आजमाया। ठीक वैसे ही चुमबकी अलक्षन होने का दावा पुषपा सोनी ने भी किया। पहली लड़के ने गर पर आया तो उनने बुलिया के आप इन जैसन लगवाया ना। राजस्थान के एक और शहर से राजकुमार सोनी जैसा दावा सामनी आया। शरीर पर कैंची जैसी चीज भी बड़े आराम से चिपक गई है। साथ साथ चमच दिख रहा है। एक बहाँ पर पैन ड्राइब भी चिपका हुआ है। कुछ सिक्के भी दिख रहे हैं। ये हैं कोटा के रहने वाले फटोग्रफर सज्जन सी। इन्होंने 24 मई को टीका लगवाया था। अब दावा कर रहे हैं कि वैक्सिन लगवाने के बाद से ये चीजें इनके बॉड़ी में चिपकने लगी हैं। इन दावों पर कितना भरोसा किया जाए, कितनी सचाई है इनमें। तमाम सवालों के साथ डॉक्टर से बात की गई। कोटा के डॉक्टर केवर डंग ने बेहद सपष्ट शब्दों में समझाया कि ये नामुम्किन है। और लाखों में नहीं होता हम उसको सप्टता नहीं मान सकते। और कोई तथे शावित नहीं कथा, कोई अध्या नहीं सब्सक्राइब कि इस तरह से कुछ हुआ है। सुना अपने। डॉक्टर श्टिका करन के ऐसे किसी भी साइड एफेक्ट से इंकार कर रही है। लेकिन राजस्थान के अलावा अन्य राज्यों में भी ऐसे ही दावे किये जा रही है। अब ये रिसर्च का विशे है कि क्या कुरोना वैक्सीन लगवाने की वज़े से शरीर में मैगनेटिक फील्ड या मैगनेटिक गुण पैदा हो जाते हैं या नहीं। पर अलग-अलग डॉक्टर इन दावों को खारिच कर रही है। पर कई शहरों से सामने आए लोगों के दावों के बाद शंकाएं घेर आ गई है। कैमरा परसन निखिल शर्मा के साथ देव अंकुर वधावन जैपूर आज तक। राजस्तान के अलावा महराश और जमुकश्मीर में भी दो परिवार ऐसे हैं जो सी तरह के दावे कर रहे हैं। जिस पर डॉक्टर्स भी अकी नहीं कर रहे हैं लेकिन वो जो दावा कर रहे हैं वो सुरुखियों में हैं। ये बुज़ूर्ग अपने शरीर पर पूरी तसल्ली के साथ चाबी चिपका रहे हैं। सिक्के चिपका रहे हैं। चम्मच चिपका रहे हैं। कट हुआ कर रहने वाले किरपाल सिंग ने कोरोना काल में सुरक्षित रहने के लिए ठीका लगवाया था। दो मैने पहले ही इन्होंने पहली जोज ले ली। अब दावा कर रहे हैं कि वेक्सिनेक्शन के बाद पता चलते हीं। इन्होंने अपने शरीर पर बरतन और दूसरी छोड़ी छोटी चीज़ें चिपका आई। तो इनके होश उड़ गए। आज तक की टीम किरपाल सिंग के खर पहुंची। तब उन्होंने फिर वैसा ही दोराया जो दावा कर रहे थे। प्लेट में कुछ चमच और कुछ सिक्के चाबी लाकर टेवल पर रखे। और फिर उन्हें एक केट कर चिपकाए। प्लेट में कुछ सिक्के चमच जो हैं मैटल के बड़ी के अटेच हो रहे हैं। तो हमने भी ट्राइकर के देखा। तो मैंने सारे चमच, शिक्के, जो चाबी होती हैं। अलालग मैटल के शिक्के जो अल्मुनियम के हैं। जो पराने तामबे, पितलगे। हार एक मैटल का जो ट्राइकर के देखा, तो हार एक मैटल वो अटेच हो रहा था। कटवा में डॉक्टरों का कहना है कि कोरोना वैक्सिन से शरीर में ऐसा लक्षन कता ही नहीं दिखेगा। और नहीं वैक्सिन का चुमच से कोई ले ना देना है। सोशल मीडिया पर क्या रहा है इस पर तो मैं कुछ टिंपनी नहीं कर सकता। वैक्सिन की वज़ा से इस किसम की कोई शिटाइद हो नहीं सकती है। ना ही यहाँ पर आई है और ना ही होने की पॉसिबिल्टी है। फिलाल यहां रुकिंगे एक ब्रेक के लिए देखते रहिए आज तक।